या क्या है? मैं चाहती हूँ कि आप लोग मेरे लिए डोनट बनाए या क्या चाहेगा? या सबसे डार्ग डोनट होगा? मैं अपनी प्यारी पोती के लिए कुछ भी करूंगी मुझे लगता है एक विशेश उपकरन में डोनट बनाना बहुत सुविधा जनक और तेज है हमें बस वहाँ बैटर डालना होता है ओ हाँ, मैं भी ऐसा कर सकती हूँ पर मेरे डोनट स्रंगीन होंगे क्योंकि ऐसा करना बहुत अधिक मज़ेदार होता है तुम्हारे आइडियाज भी ना तुम लोग कुछ से कुछ करते रहते हो बेकार, देखो असली डोनट कैसा होना चाहिए वे काले हैं, लेकिन वे शायद सबसे स्वाधिस है काला रन लाल के साथ सबसे अच्छी से जाता है इसलिए मैं अपनी डोनट पर लाल ग्लेज लगाऊंगी और फिर मैं उपर से थोड़ा सफेद जोड़ूंगी तब यह और भी सुन्दर हो जाएगा ठिंग, तुम्हें मेरी मदद करनी होगी मेरे लिए अभी एक गहरी कतोरी लाओ मैं उसमें स्ट्रॉबेरी सिरप डालूंगी हाँ, यह ठीक रहेगा फिर मैं इसे सिरिंज में डालूंगी किसलिए? अब तुम खुद ही सब देखोगे डादी, क्या आप ट्रिक देखना चाहती है? देखिए, मेरे पास खून की एक पूरी सिरिंज है किसी बुरे हाथ में को इस तरह क्यों डाराती हो? मुझे लगबग दिल का धोरा बढ़ गया था ओ, चलो, यह सिर्फ सिरप है मैं आपकी बोती की खातिरी यक कोशिश कर रही हूँ मैं चाहती हूँ कि वरना केबल स्वादिस्ट बलकि सुन्दर डोनट्स का स्वाद ले हाँ, अगर कोई उन्हें मेरे पास लाता तो मैं पक्का भी होस हो जाती अब मैं तुम्हें दिखाऊंगे कि सामाने डोनट्स कैसे दिखने चाहिए सबसे पहले उन्हें काला बनाने के बिल्कुल जरुवत नहीं है और सुन्दरता के लिए थोड़ा पाउडर चीनी काफी होगा बस, देखो यह कितना सुन्दर हो गया सुन्दर तो मेरे डोनट्स हैं इसे तो बस देखकर ही मन खुश हो जाता है लेकिन उन्हें और भी मज़ेदार बनाने के लिए थोड़ा थोड़ा चमकीला स्प्रिंकल्स क्यों न जोड़े हाला कि पहले मुझे इस बेकार जार को खोलना होगा उफ, चलो खुलो ओ रेवेका, तुमने जार खोला अब तुम खोदी चमकीली दिख रही हो माई ने यह रखता है कि डोनट्स तयार है मारगो, एक विनर चुनने का समय है मैंस्डे ने अपने ही अंदाज में डोनट्स बनाया है थोड़े दरामने दीख रहे हैं लेकिन वास्ता में बहुत साधिस थैं और सिरप के साथ सिरेंज एक बढ़ी आईडिया है दादी, अब मैं आपके डोनट्स खाने जा रही हूँ मैं जूट नहीं बोलूँगी, यह बस ऐसे ही है बहुत साधरल ओ, लेकिन रेबेका के डोनट्स ज़्यादा दिलचस्प लग रहे हैं मुझे आसा है कि उनका स्वात भी अच्छा होगा चलो, खा कर देखती हूँ यह सबसे स्वादिश जोनट्स हैं, जिने मैंने कभी चखा है बधाई हो बहन, तुम जीत गई धन्यवाद मार्गो, I love you वेंस्डे, एक बुढ़ी औरत को ढराना बंद करो इस राउंड में सबको मेरे लिए कॉक्टिल बनाना होगा स्वादिश और सुन्दर यह मैं कर सकती हूँ, मुझे कोई दिक्कत नहीं है ठीक है मुझे जीतना है और अगर मुझे जीतना है, तो मुझे वैसा कॉक्टिल बनाना होगा यह तैयार हो गया, अब कैंडी स्किटल जोड़ने का समय है इसमें कोई शक नहीं है कि इन कैंडी सको हर कोई पसंद करता है लेकिन पहले उन्हें रंग के अनुसार अलग करने की जर्वत है ताकि हमारे रंगीन और स्वाधिस्ट कप के बीच खूप सूर्टी से इन्हें रखा जा सके पहले थोड़ा खा लेती हूँ और अब यह स्प्राइट का समय है यह कोक्केल का आधार होगा पर अब इसे अपने हाथों से खोलना लगभगा संबभ है मुझे इसके लिए अपने हेर पिन का उप्योग करना होगा ओह यह क्या गिला और मीठा बेचारी रेविका मैं ठीक हूँ मैंने बस स्प्राइट शावन लिया लेकिन यह इतना ही नहीं है विप्श्रिम के बिना किस थरका कॉक्टेल और थोड़ी कैंडी कोई नुकसान नहीं पहुचाएगी ताडा मेरा मास्टरपीस तयार है तुम कितनी अच्छी प्रतियोगी हो लेकिन तुम्हारे कॉक्टेल बिल्कुल हेल्दी नहीं है और मार्गो को विटामिन की जर्वत है इसलिए कॉक्टेल जहां तक हो सके उप्योगी होना चाहिए सब्जियों में विटामिन सबसे अधिक होते हैं तो क्यों न सिर्व सब्जी कॉक्टेल बनाया जाए देखो, सारी सब्जियों को एक साथ मिला कर पीज देना है बहुत अच्छी खुश्बू आ रही है मुझे यकीन है मार्गो को ये बहुत पसंद आएगा मुझे शक है मैं स्ट्रॉबेरी सिर्व के साथ अपना कॉक्टेल बनाना शुरू करूंगी मैं उन्हें एक ग्लास में डालूंगी ताकि ये तुरंट और अधिक सुन्दर हो जाए फिर इस प्राइट एक्सिल में जाएगा जिसे मैं हरे सिर्व की मदद से खोड़ा सजाऊंगी थिंग मुझे फिर से तुम्हारे मदद की जरुवत है मेरे लिए थोड़े विप टिन चुराओ किसी दिन मैं इस थिंग को तोड़ दूँगी ये बहुत धरावना है हाँ और उसने मेरी क्रीम चुरा ली धन्य बाद तुमने सब ठीक किया और वे सिर्फ मजाग कर रहे हैं आखिरकार अब मैं कॉक्टेल में क्रीम डालूंगी और बेशक इसे गमी आईट से भी सजाओंगी मेरी राय में बहुत अच्छा त्यार हुआ है मारगो अब बताओ किसका कॉक्टेल सबसे स्वादिस्ट है Wednesday हमेशा की तरह सबसे औरिजनल पेच तुमने एक बहुती स्वादिस्ट कॉक्टेल त्यार किया है गमी कैंडी तो सोने पर सुहागा है खास करके आख दादी, क्या आपने फिर से सबसियों का मिक्सर मेरे लिए त्यार किया है तुम्हें पता है, मैं इसे बरदास्त नहीं कर सकती यह किनोना है और मेरी बहन फिर से कुछ कूल लेकर आई है चलो चक कर देखी किसका स्वाद कैसा है खमाल है रेवेका, तुमने फिर से जीत हासिल कर लिया होरे, चिंता मत करो किसी दिन तुम भी लखी होगी इस बार स्वादिश पास्ता के साथ मुझे सर्प्राइस करो मेरे पास कुछ आईडियाज है दादी, सोमाद, यह खाना पकाने का समय है पास्ता, आसानी से, मेरी पोती के लिए पास्ता बनाने से आसान कुछ भी नहीं है क्या आप जानते हैं कि मुझे कैसे पता चलेगा कि बरतन में पानी गर्म है क्या ठिंग मेरी मदद करेगी इसे कभी भी घर पर ना दो रहा है क्योंकि इस ठिंग को गर्मी बिल्कुल भी मैसूस नहीं होती है हाला कि यह अभी भी उसके लिए अच्छा नहीं है खरीद कर लाया वो पास्ता बोरिंग है मैं उन्हें खुद क्यों नहीं पकाती मेरे पास आटा है अच्छे हाँ अब सभी के पास आटा है गुस्सा मत करो दादी मैंने इसे जानबुचकर नहीं किया है अब हमें आटा गुनने की जरुवत है और इसके लिए हमें आटे में कच्चा अंडा मिलाना होगा और फिर इसे अच्छे से गुन्द लेना है आटे को रंग देने का समय है ताकि नूडल्स रंगीन और चमकदार हो जाए आगे अब हमें एक विशेश मशिन में आटा रोल करना होगा और फिर इसे पास्ता की तरह काट लेंगे तो मेरा रंगीन पास्ता जल्दी तयार हो जाएगा यहां तक कि स्टोर से खरीदी गई पास्ता को भी प्यार से पकाया जा सकता है हाला कि भाब के कारण मैं कुछ भी नहीं देख पा रही रेवेका क्या मैंने केचप जादा डाल दिया नहीं दादी आपने तीसे अभी तक खोला भी नहीं था मैं भी क्या करती रहती हूँ आहा कितना भयानक है वेंस्टी देखो आम तोर पर तुम इस तरह का तमासा पसंद करती हो रेवेका नैपकिन के लिए धन्यवाद मैं पास्ता बनाना जारी रख पाऊंगी पस मुझे नूडल्स में थोड़ा सौस डालना ही बचा है यह स्वादिश लग रहा है दादी आप बहुत अच्छा कर रही है स्वादिश लेकिन कितना बोरी क्या आप पास्ता को और दिल्चस बनाना चाहते हैं हमें उन्हें काला रंग देना होगा हाँ इस तरह से दादी ने मुझे दिल्चस पाइडिया दिया है कैचप और आप के साथ मेरे हिस्से को डराबना क्यों न बनाया जाए आपको यह आइडिया कैसा लगा यह बहुत डराबना है मैं वह नहीं खा पाऊंगी मेरे रंगिन पास्ता की बात ही कुछ और है मुझे उमीद है कि मारगोई से पसंद करेगी वेंस जे क्या तुम डराना बन करोगी खाना फिर से बहुत दिल्चस्प है लेकिन यहा कोई पास्ता नहीं है दादी लेकिन आपने केचप के साथ क्लासिक पास्ता बनाया है यह बहुत स्वादिश्ट है तुम मेरी प्यारी बच्ची हो पताने रेवेका फिर से क्या लेकर आई है मुझे उमीद है कि यह पास्ता नकिबल सुन्दर है बलकि स्वादिश्ट भी है मैंने खास करके तुम्हारी लिए त्यार किया है रेवेका तुम फिर से जीत गई हो हुरे आज मैं लखी हूँ वेंस्डे मैं लगबग भूल गई मैं खास करके तुम्हारी लिक हेर पिल लाई थी मुझे लगता है तुम पर बहुत अच्छा लगेगा मैं ऐसी चीजों को नहीं पहनती इस बार मेरे लिए सीजर सलाथ त्यार करो आसान मैं सलाथ बना सकती हूँ मैं कोशिश करूँगी सीजर सलाथ के लिए सबसे जरूरी चीज़ सलाथ के पत्ते और चिकन है जाहिर है क्रुटोंस नहीं छोड़ना है जो वैसे मेरे लिए खाना बहुत मुश्किल है क्योंकि वे बहुत कड़े है और अधिक चीज क्यों नहीं ग्रेट करके मिलाए मुझे पता है कि मार्गों उसे पसंद करती है मैं मार्गों के लिए एक हरा भरा ट्रीट बनाऊँगी यह सीजर नहीं होगा लेकिन मुझे लगता है वो लंबे तनों पर मेरे खाने वाले फून को पसंद करेगी वेंस्टे देखो कितना अच्छा आइडिया है कुछ भी अच्छा नहीं है यहाँ मेरा आइडिया है और वास्तम में अच्छा है मैं शिमला मिर्च में सलाथ बनाऊँगी माने साधरन सब्जियों की तरह ही है पर मैंने काफी मेनत की है यहाँ दादी स्वादिष सीजर सलाथ बनाना जानती है और आज कोई अफ़ाद नहीं है यह बहुत स्वादिष्ट है वेंस्डे क्या यह ओलिप्स है मुझे यह बिल्कुल पसंद नहीं है दादी आपकी जीत पर बधाई आखिरकार मैं कब से इसका इंजार कर रही थी ऐसा लगता है कि दादी और बेहन अच्छा समय बिता रहे है खेर बाते बहुत हो गई अब यह पता लगाने का समय है कि हमारे हीरोज के लिए कौन सा डेश इजार कर रहा है बर्गर वाह खेर क्या हम सभी हमारी नई चुनोती के लिए तेयार है तो चलो शुरू करते है दादी बर्गर बंस के साथ शुरू करती है हाँ टोस्टेट बंस ज़्यादा स्वादिश होते हैं अब हमें मीट कीवा चाहिए दादी कीमा के गूले बनाती है और उन्हें फ्राइंग पैन में डालती है एक स्प्याचुला के साथ उसे दबाती है इस तरह से और कटलेट तेयार है और अब स्वादिश चीज का एक टुकड़ा और हाँ टमाटर के बिना किस तरह का बर्गर और उपर से एक प्याज और एक बंद भी वाँ दादी ने इतनी जल्दी काम का सामना किया बहुत बढ़ी हाँ काम दादी अब बहन की बारी है ऐसा लगता है कि साधारन बंद से यहाँ काम नहीं चलेगा क्या एक डोनट वाँ कितना स्वादिश्ट है बहन डोनट को दो हिसो में काटती है और आप चॉकलेट यह कितना मीठा है लेकिन बहन के पास कुछ और है ओ यह खट्टा जेल है यह बहुत साधिस्ट है लेकिन बहुत खट्टा अब मार्शमेलो डालते है थोड़ा गमी कैंडी और बेरी सिरप क्यो नहीं अब हम अपने चमतकारी बर्गर को एक बन के साथ कवर करते है ओ कितना सुंदर है ऐसा लगता है दादी ने भी अपनी पोती के काम की सराना की लेकिन वेंस्टे को सर्प्राइस करना इतना आसान नहीं है हम हमेशा की तरह बन्स के साथ शुरू करते हैं बेशक काले रंग के साथ एक कटलेट फ्राइ किया इस तरह वाँ वेंस्टे चीज के टुकड़े के साथ क्या कर रही है वाँ ये चीज अब कितना अच्छा लग रहा है खेरे का एक टुकड़ा मानों बर्गर के मुँम में जीव हो लेकिन किसी चीज की कमी है ये अच्छा है कि वेंस्टे के बगल में हमेशा एक हाथ होता है जो किसी भी समस्य में मदद करेगा गमी आखे ऐसा लगता है कि वेंस्टे को यही चाहिए अरे सावधा अंदादी हाथ किसी को कोई हानी नहीं पोचाता है आप बर्गर में आखे डालते हैं वाव, बस इस मॉंस्टर को देखो यह बहुत डरावना है लेकिन फिर भी बहुत स्वादिश्ट देख रहा है लेकिन कौन सा बर्गर सबसे स्वादिश्ट होगा? अब हम पता लगाएंगे मार्गू, चलो जल्दी करो ओ, मैं कितनी भूखी हूँ यह बर्गर कुछ अलग सा दिख रहा है, चलो खा कर देखती हूँ स्वादिश्ट, मुझे यह पसंद आया तो अब आगे क्या है? और यह रहा मेरा पहला बाइट ची, क्या यह प्याज है? क्या गरबड है? यह बर्गर वान नहीं है, जिसकी मुझे जरुवत है तो हमारे पास यहाँ क्या है? वाँ, यह मेरे फेवरेट कैंडी है डोनट के साथ गामी यह मेरे स्वाद के ही साथ का है खेर, यह विजेता चुनने का समय है और बस यह, यह बर्गर हाँ, यह हमारा विजेता है वाँ, वेंस्डी को बढ़ाई क्या यह सिर्प मुझे लग रहा है या वेंस्डी के चेरे पर एक मुसकान है वेंस्डी मुस्कुरा रही है वाँ, ओफ, ऐसा लगता है कुछ शर्मा आ गया है ऐसा लगता है कि बेहन और थिंग एक दूसरे की भाषा समझते हैं ओ, यह ठिंक है अपनी जगा पर जाने का समय है और यह हमारे प्रतियोगियों के लिए एक नया डिश बनाने का समय है होट चॉकलेट इस स्वादिस ड्रिंक को कौन पसंद नहीं करेगा मुझे उमीद है सभी तयार है आगे बढ़ो दादी सबसे पहले फिर से बनाना शुरू करती है दादी एक सॉस पैन में दूर डालती है अब कोको पाउडर तो लाना नहीं भूलना है अरे हाँ, चॉकलेट का एक बार स्वाद को और भी बढ़ियां बना देगा यह कितना मीठा है दादी ने अपने सिगनेचर मंग में होट चॉकलेट डाली बहुत बढ़ी हैं दादी ऐसे होट चॉकलेट किसी को भी गर्म कर देगी आप बहन के बारी है अरे सावधान तो आप सभी चॉकलेट था सकते है हाँ, दादी सही है चीनी को थोड़ा ही डाला जाना चाहिए इस तरह से ओ, ओ, वा क्या कर रही है हाँ, बस इस मीठा पसंद करने वाली लड़की को देखो दादी को चीनी की इतनी मात्रा कभी पसंद नहीं आती खैट, अब दूर डालने का समय है सावधान रहो उफ, हाँ, बेहन को सपस्ट्रूप से अधिक चौकस रहने की जरुवत है तो, आप सभी सामगरी खर्च कर सकते हैं अब थोड़ा डाई वाउ, देखो यह कितना सुन्दर है यह क्रीम बहुत रहीन है अब थोड़ा मीठा स्प्रिंकल इसे कहते हैं सर्वी बेहन ने अपना बेस्ट प्रदर्शन किया है लेकिन यह इतना ही नहीं है फाइनल साच, विट्ट क्रीम और मार्शमेलो है वाँ, देखो यह कितना सुन्दर है हाँ, बेहन ने अपना बेस्ट प्रदर्शन किया है वेंस्डे अब तुम्हारी बारी है यहाँ एक उप्यूक्त बग की जर्वत है ठिंक, हम यहाँ तुम्हारी मदद के बिना नहीं कर सकते ओ, कितना धराबना है दादी, बेतर होगा कि आप अपनी सेहत का ध्यान रखे West Day अपने मग में चॉकलेट डालती है यहाँ विप्ट क्रेम है बेडी सिरप, बढ़िया और यहाँ हरिवो के गमी कैंडीज है ओ हाँ, इस अनूठी सर्विंग को देखो होट चॉकलेट तयार है क्यों? वाँ, यह बढ़िया है यह स्वादिस्ट है, मुझे यह पसंद है ओ, यह दादी के होट चॉकलेट है बढ़िया यह क्या है, यह अजीब लग रहा है लेकिन चक कर देखती हूँ बुरा नहीं है, और जीत होती है हाँ, बैहन, इस राउंड में तुम जीतती हो ऐसा लगता है कि हमारे हिरोज एक नई चुलाती के लिए त्यार है इस बार उनके लिए क्या इंजार कर रहा है वाव, यह फ्रेंच फ्राइज है इस वेंजन को पकाने और परोशने के कई तरीके है अब हम यह पता लगाएंगे कि हमारे हिरोज कौन सा तरीका अपनाएंगे बेशक, आलू को पहले चिलना होगा वाव, क्या बुरा है वाव, बैहन ने आलू चिलने का एक बहुती अलग सा तरीका चुला है लादी दुखी है लेकिन वो आपनी प्यारी पोती पर कैसे नराज हो सकती है अब आपको आलू लेना है बस या बैहन एक विशेश चाकू से आलू काचती है चरा देखो यह कितना खुबसरत निकला यह कुछ रंग जोड़ने का समय है वाव, कितना चमकिला रंग तेल डाले और हमारे रंगी नालू को फ्राइंग पैन में डाल सकते हैं बढ़िया गर्म तेल के साथ आपको हमेशा बहुत सावधान रहना चाहिए अरे, ध्यान से हम अपने रंगी नालू को एक प्लेट पर खुबसूरती से फैलाते है बहन ने इतनी खुबसूरत रंगीन फ्रेंच फ्राइस तयार किया है दादी किसी भी डिश का अधिक क्लासिक संस्क्रन पसंद करती है और कभी कभी क्लासिक संस्क्रन सबसे अच्छा होता है है ना? ओ हाँ, फ्रेंच फ्राइस और कैचप ये स्वाद बच्पन से सभी के लिए जाना पहचाना है इससे बेहतर और क्या हो सकता है? बढ़िया काम दादी तो वेंजडे इस बार हमें किस तरह से सर्प्राइस कर रही है? वेंजडे के फ्राइस पहले से ही तयार है ऐसा लगता है कि कुछ बहुती अलग सर्विंग हमारी लेंज़ार कर रही है ओ यह क्या है? अर नहीं, ऐसा लगता है कि वेंजडे ने गलत तरफ रंग स्प्रे कर दिया है दादी बेहतर होगा आप अपनी आखों को ढख ले यह सीन कमजोर दिलवालों के लिए नहीं है फ्यू, हम कहां थे? ओ हाँ, फ्रेंज फ्राइस वेंजडे ने फ्राइस को काले रंग में रंग दिया है वा, यह कितना सुन्दर है ऐसा लगता है कि बेहन को वेंजडे की डिश पसंद आई है अब देखते हैं कि मार्गों को यह सब कितना पसंद आता है अच्छा, तो हमारे पास यहां क्या है? ओ, क्या यहां आलू थोड़ा जला हुआ नहीं? नई, यह स्वाद बुरा नहीं है और कैचप के साथ? बस, सूपर! ओ, मुझे लगता मैं रूप नहीं पाऊंगी और आखिरी टुकरे तक सब कुछ खाऊंगी स्वादिश्ट अब अगला प्रतिभागी गुरा नहीं है लेकिन यह इस तरह से भी स्वादिश्ट होगा खैर, बाई-बाई आलो मैं तुम्हें पूरा खा जाऊंगी बढ़िया, लगता है मैंने काफी खाल लिया है लेकिन अभी भी एक तीसरा कोर्स बाकी है कितने सुन्दर सुन्दर आलो है यह बहुत साधिस्ट है ला जवाब ओ, आखिरी टुकडा चिंता मत करो मैं ती कुछ